विदेश में नौकरी करने वालों के लिए एक अच्छी खबर है। चलिए आपको बताते हैं इस नौकरी के लिए क्या करना होगा। गोल्डन और सैनेबी ने सुएकार किया है कि काम की विना करमचारी उप सकता है। लेकिन वे अपनी रचनात्मक प्रतिभा का उपयोग कर सकता है या वे आराम की नौकरी कर सकता है। हमारा उद्देश लोगों को उश्रम के महत्तो को समझाना है। आपको बता दें कि स्वीडन की सरकार ने गोथेनबर्ग शहर में दो नए स्टेशनों की डिजाइन के लिए आर्टिस्ट की प्रतियोकता कराई थी। जिससे स्वीडिस आर्टिस्ट साइमन गोल्डिन और जैकप सैनेबी ने जीता था। सरकार ने उन्हें करीब 4,50,000,000,000 रुपे बतौर पुरसकार दिये। इसी पैसे से ये कलाकार बिना काम वाले करमचारियों को वेतन देंगे। हाला कि अभी इस्टेशन बन रहा है और रिलगारियों का परिचालन भी 2026 से शुरू होने की उमीद है।